नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पे क्वेश्चन देख रहे हैं जो कि क्वेश्चन नंबर इक्यावन से है, और यहाँ पर मैं आपको बता दूं एक से लेकर क्वेश्चन नंबर पचास तक मैंने लाइव क्लास के दौरान आपका क्वेश्चन ख़त्म कर दिया है, लेकिन यहाँ पर नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से जो क्लास है वो सही तरीके से चल नहीं रही है, इसलिए मैं ये क्वेश्चन आपको ऑफलाइन वीडियो अपलोड करके दे रहा हूँ। तो जो भी छात्र यहाँ पर ऑनलाइन क्लास का इंतजार कर रहे थे, अब यहाँ पर ऑफलाइन आप वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, और ये question I T second year electrician trade के छात्रों के लिए ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि ट्रांजिस्टर we to से we one में परिवर्तन करते समय कुल टर्न ऑन टाइम क्या होता है या क्या है। जैसे कि आप यहाँ पर एक फिगर देख लीजिए, इसमें जो यहाँ पर पूछा गया उसी के अनुसार आप चलिएगा। तो क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है we to से we one. वैसे मैं आपको बता दूं ये जो फिगर है आपका ये बिल्कुल यहाँ पर देखिए ब्लर है, तो इसमें कोई भी आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन आप इसको यहाँ पर बुक से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसमें जो आपका आएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर बावन, जिसमें पूछा जा रहा है कि बिंदु संपर्क, विकसित डिफ्यूजन और मिश्र धातु जंक्शनों के तरीकों का उपयोग करके किस उपकरण का निर्माण किया जाता है। साथियों ध्यान रखिएगा, इसमें जो उपयोग किया जाता है वो ट्रांजिस्टर का। किसका, किस उपकरण का निर्माण किया जाता है तो ट्रांजिस्टर का। और ट्रांजिस्टर क्या होता है साथियों, ट्रांजिस्टर एक करंट कंट्रोल डिवाइस होता है और इसका जो इनपुट होता है वो रेजिस्टेंस कम होता है और होल्स और जो इलेक्ट्रॉन होता है उन्हीं के कारण करंट का चालन करता है। और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है, नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर तिरपन, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि एक ट्रांजिस्टर में कलेक्टर क्षेत्र भौतिक रूप से उत्सर्जन क्षेत्र से बड़ा क्यों बनाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों इसका सबसे बड़ा रीजन होता है कि इसे अधिक गर्मी का प्रसार करना पड़ता है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि कलेक्टर को बड़ा बनाने का सबसे बड़ा रीजन ये है कि कलेक्टर को एक ही दिशा में अधिक वोल्टेज सहन करने की जरूरत होती है, ऐसे भी आप कह सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैसे आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, <clears throat> जैसे कि आप यहाँ पर बी ऑप्शन दिए कलेक्टर टर्मिनल से लिया गया निर्गत, या सी ऑप्शन है बेस्ट और कलेक्टर क्षेत्र रिवर्स बायस्ड, और डी ऑप्शन दिए गए कलेक्टर क्षेत्र हमेशा उच्च वोल्टेज के साथ काम करता है। तो इस तरह बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, लेकिन आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा।
आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर चौवन, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि एक ट्रांजिस्टर का कार्य क्या है यदि एमीटर से बेस और कलेक्टर से बेस तक अग्र अभिनत है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए साथियों ट्रांजिस्टर का कार्य सबसे पहले आप समझ लीजिए, उसके बाद आप इसको पकड़ पाएंगे। और क्वेश्चन में भी यही पूछा जा रहा है कि एक ट्रांजिस्टर का कार्य क्या है। तो ट्रांजिस्टर का कार्य क्या होता है? ट्रांजिस्टर जो होता है सबसे पहले आप ध्यान रखिएगा एक एम्पलीफायर की तरह कार्य करता है। दूसरी बात, ट्रांजिस्टर जो है आपका स्विच की तरह भी कार्य करता है। और जब ट्रांजिस्टर ऑपरेशन करता है तब एक जंक्शन फॉरवर्ड में और एक जंक्शन जो होता है रिवर्स में होता है। लेकिन प्रश्न में ये यहाँ पर दोनों की बात की गई है। देखिए ध्यान से, यहाँ पर अग्र अभिनत की भी बात की गई है। तो यहाँ पर अग्र अभिनत की बात की गई साथियों, तो आप कह सकते हैं तो अग्र अभिनत के लिए ये एक क्या होगा, बंद स्विच के रूप में कार्य करेगा। और यहाँ पर ऑप्शन में आप देखिए कौन सा ऑप्शन मैच करे, जैसे कि ए ऑप्शन दिया गया एक एम्पलीफायर के रूप में काम करता है, और यहाँ पर बी ऑप्शन दिया गया कि एक दोलक के रूप में कार्य करता है, और सी ऑप्शन दिया गया एक खुले सर्किट के रूप में कार्य करता है, और डी ऑप्शन एक बंद स्विच के रूप में कार्य करता है। तो डी ऑप्शन साथियों आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक बंद स्विच के रूप में कार्य करता है। डी ऑप्शन साथियों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर पचपन, जिसमें पूछा जा रहा है कि क्लास ए एम्पलीफायर का मुख्य लाभ क्या है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। देखिए यहाँ पर क्लास ए एम्पलीफायर की यदि लाभ की बात किया जाए तो क्लास ए एम्पलीफायर में जो न्यूनतम विकृति होती है वो पाई जाती है। और यहाँ पर ऑप्शन में न्यूनतम जो विकृति दिया गया है वो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। तो साथियों यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। और यहाँ पर और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, तो ऑप्शनों को आप ध्यान से देख लीजिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर छप्पन, जिसमें पूछा जा रहा है कि कौन सा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बिना इनपुट के सिग्नल तरंगों या पल्सेस का उत्पादन करता है। जैसे कि A option detector, B option amplifier, C option दोलक, डी ऑप्शन मॉड्यूलेटर। तो साथियों देखिए ऑसिलेटर में ऑसिलेटर में इनपुट सिग्नल देने की आवश्यकता नहीं होती, ये आप एक जगह आप लिख लीजिएगा नोट में। रीजन इसका क्या है? रीजन ये है कि बिना इनपुट दिए हुए आउटपुट प्रदान करता है ये। और यहाँ पर आपका जो सही ऑप्शन दिया गया है वो ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, दोलक ऑसिलेटर। तो यहाँ पर कौन सा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बिना इनपुट के सिग्नल तरंगों या पल्सेस का उत्पादन करता है, तो आपका ऑसिलेटर है, जिसको हिंदी में दोलक के नाम से जाना जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने साथियों क्वेश्चन नंबर संतावन, जिसमें पूछा जा रहा है कि दोलक सर्किट में दोलनों या तरंगों को बनाए रखने के लिए कौन सा सर्किट आवश्यक है? जिसे ए ऑप्शन दिया गया फिल्टर के साथ दृष्टिकारी, बी ऑप्शन है वोल्टेज गुणक, सी ऑप्शन है नकारात्मक फीडबैक और यहाँ पर डी ऑप्शन दिए गए सकारात्मक फीडबैक। तो साथियों ध्यान रखिएगा, ऑसिलेटर और अल्टरनेटर के द्वारा ए सी की साइन वेव प्राप्त करते हैं। क्या किया जाता है? ए सी की साइन वेव प्राप्त करते हैं। मतलब कि साइन वेव को जनरेट करने वाली दो चीज इसमें आपको देखने को मिलेगी। एक आपका होगा साथियों अल्टरनेटर, क्या होगा? अल्टरनेटर, और दूसरी चीज होगी ऑसिलेटर। इन दोनों चीजों को ध्यान रखिएगा। बाकी यदि हम क्वेश्चन के अनुसार चलें तो क्वेश्चन में हमसे ये पूछा जा रहा है कि दोलक सर्किट में दोलनों या तरंगों को बनाए रखने के लिए कौन सा सर्किट आवश्यक है, तो इसमें आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सकारात्मक फीडबैक। कौन सा ऑप्शन सही होगा? सकारात्मक फीडबैक, क्योंकि ऑसिलेटर और अल्टरनेटर के द्वारा ए सी की साइन वेव प्राप्त करते हैं और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अंठावन, जिसमें पूछा जा रहा है कि यूनिजंक्शन ट्रांजिस्टर का मुख्य अनुप्रयोग क्या है, जिसे कि ए ऑप्शन दृष्टिकरण, प्रवर्धन या और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। लेकिन आप ध्यान रखिएगा, जब यहाँ पर यू जे टी के यहाँ पर अनुप्रयोग की बात किया है, यू जे टी इसका पूरा नाम होता है यूनिजंक्शन ट्रांजिस्टर, और इसको साथियों ट्रिगरिंग सिस्टम में काम में लिया जाता है, जिसमें जो जंक्शन होते हैं उसमें एक आपको देखने को मिलेंगे और टर्मिनल तीन देखने को मिलेंगे और डायोड भी आपको तीन देखने को मिलेंगे। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बाकी यदि आप क्वेश्चन के यहाँ पर ऑप्शन में देखें तो इसमें यहाँ पर रेगुलेटर सर्किट दिया गया और ट्रिगर सर्किट। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि यू जे टी को ट्रिगरिंग सिस्टम में काम में लिया जाता है, जो कि ऑप्शन में आपको डी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर उनसठ को, जिसमें पूछा जा रहा है कि किस उपकरण में बहुत अधिक इनपुट प्रतिबाधा, कम शोर निर्गत, अच्छा रैखिकता और कम अंतर इलेक्ट्रोड क्षमता है, जिसे कि A option N P N transistor, B option P N P transistor, C option है फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर और यहाँ पर डी ऑप्शन दिए गए यूनिजंक्शन ट्रांजिस्टर। देखिए एफ ई टी आपका जो हो यहाँ पर दिया गया ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर। लेकिन कैसे होगा देखिए, यहाँ पर आपका एफ ई टी सही हो जाएगा और यहाँ पर ध्यान रखिएगा बी जे टी और जो एफ ई टी होता है इसका यहाँ पर जब तुलना करेंगे तो उस समय जो आपको बी जे टी देखने को मिलता है, बी जे टी इसका इनपुट जंक्शन हमेशा फॉरवर्ड में होगा और फॉरवर्ड का प्रतिरोध जो होगा वो कम होगा, इसलिए एफ ई टी इम्पीडेंस हमेशा उच्च होता है, मतलब हाई होता है। तो यहाँ पर हमारा जो कम देखने को मिलेगा साथियों वो आपका होगा एफ ई टी। बाकी इसमें सॉरी बी जे टी कम होगा लेकिन इम्पीडेंस हमेशा उच्च जो होगा वो एफ ई टी का रहेगा। तो इसी कारण जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। बी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को साथियों, क्वेश्चन नंबर साठ को, जिसमें पूछा जा रहा है कि J F E T S, ध्यान से देखिएगा, J F E T S की तुलना में मोसफेट के धारा नियंत्रण में क्या अंतर है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर मोसफेट को I G F E T भी कहा जाता है, इसको ध्यान रखिएगा I G F E T. तो जब यहाँ पर मोसफेट यहाँ पर पूछा जाए तो आप इसको I G F E T भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि दोनों को एक ही नाम से जाना जाता है, दोनों का प्रयोग जो होता है एक ही तरह से भी होता है। तो J F E T S की तुलना में मोसफेट में धारा को नियंत्रण के क्या अंतर है? तो यदि नियंत्रण की बात किया जाए तो इसमें यह होता है कि जो पी टाइप की सामग्री होती है उसके बजाय एन सामग्री का उपयोग किया जाता है। और इसमें जो आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। तो यहाँ पर साथियों आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर इकसठ, जिसमें पूछा जा रहा है कि एम्पलीफायर सर्किट का प्रकार क्या है। अभी यहाँ पर फिगर को देखकर आपको पहचानना है कि एम्पलीफायर सर्किट का जो है यहाँ पर कौन सा प्रकार है। अब साथियों यहाँ पर देखिए आपको सब कुछ यहाँ पर नजर आ रहा होगा, लेकिन यहाँ पर जो इसका चित्र बनाया गया है थोड़ा सा यहाँ पर ब्लर है, फिर भी मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। इसको बोला जाता है साथियों कॉमन, क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है कॉमन एम्पलीफायर, जो कि यहाँ पर आपको डी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा जो यहाँ पर आपका फिगर बनाया गया है इसमें कॉमन कलेक्टर, तो कॉमन कलेक्टर में इम्पेडेंस जो होता है वो लो की तरफ होता है और जो आउटपुट होता है वो इनपुट के मध्य से कोण होता है, तो वो जो होता है इन फेज में होता है। किसमें होता है? इन फेज में होता है। तो यहाँ पर आपको आउट फेज देखने को मिल रहा है और यहाँ पर इन फेज, तो इन फेज में आप हमेशा ध्यान रखिएगा। बाकी यदि हम क्वेश्चन के अनुसार यदि चलें तो यहाँ पर जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, common collector amplifier, D option साथियों सही हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बासठ को, ये थोड़ा सा सवाल टाइप का क्वेश्चन है जिसमें पूछा जा रहा है कि दो सौ बीस volt R M S A C voltage का पीक वोल्टेज क्या है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सबसे पहले आपको सूत्र की जरूरत पड़ेगी, तो देखिए इसमें हमारा मान जो दे दिया गया आर एम एस का मान यहाँ पर दे दिया गया है, कितना यहाँ पर दिया गया साथियों, सॉरी आर एम एस यहाँ वी आर एम एस का मान यहाँ पर दिया गया वी आर एम एस का, तो यहाँ पर हमारा जो वी आर एम एस का मान दिया गया उसका यहाँ पर आप मान रख लीजिए। तो इसमें आपका दिया गया दो सौ पचास, इसमें आपका नहीं दिया गया दो सौ पचास, लेकिन यहाँ पर आप ध्यान से देख लीजिए दो सौ बीस यहाँ पर दिया गया है। अब साथियों एक चीज़ और भी ध्यान रखिएगा, इसमें जो आपका दिया गया वी आर एम एस, तो यहाँ पर वी आर एम एस बराबर सूत्र क्या होता है, V M upon V M upon under root two होता है। तो वी एम का तो हमें मान मालूम नहीं है, तो वी एम को हम क्या करेंगे, बाहर निकाल देंगे। और जब हम वी एम को बाहर निकालेंगे साथियों तो हमारा जो सूत्र क्रिएट होगा वी आर एम एस वी आर एम एस गुणे आपका हो जाएगा अंडर रूट टू, क्योंकि सूत्र के अनुसार यहाँ पर अंडर रूट टू है तो अंडर रूट टू का मान कितना होता है, एक दशमलव चार एक चार होता है, एक दशमलव चार एक चार होता है। और भी are V R M S का मान हमको मालूम है जो कि ऊपर यहाँ पर दिया गया है, तो हम क्या करेंगे साथियों, इसमें गुणा कर देंगे। क्या करेंगे साथियों, इसमें हम गुणा कर देंगे और गुणा करके सभी लोग देखिए कितना इसका आंसर आ रहा है। चलिए फटाफट सभी लोग गुणा करके देखिए, जितने भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग गुणा करके देखिए कितना आता है। तो दो सौ यहाँ पर बीस कीजिए और यहाँ पर साथियों आप यहाँ पर दो सौ बीस कीजिए इसको फटाफट, और गुणे आप कीजिए अंडर रूट टू है तो एक दशमलव चार एक चार, तो एक दशमलव एक दशमलव चार एक चार करेंगे तो ये आपका तीन सौ ग्यारह आएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, तीन सौ ग्यारह दशमलव आपका यहाँ पर आएगा, तो ये आपका पॉइंट में आएगा। तो इसमें आपका जो सही हो जाता है साथियों ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा ये आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा और यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल मैच करा है। गुणा करके देख लीजिएगा, यदि नहीं आता है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर तिरसठ को, जिसमें साथियों क्वेश्चन नंबर तिरसठ में पूछा जा रहा है कि सी आर ओ के इनपुट प्रतिबाधा को कैसे बढ़ाया जा सकता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए बढ़ाने का तरीका जान लीजिए। सी आर ओ के जो नॉब होती है उसमें यदि रेजिस्टेंस जोड़ दिए तो उस समय क्या होगा, हमें प्रतिबाधा बढ़ा हुआ देखने को मिलेगा। कब? जब हम जो सी आर ओ होती है उसकी नॉब को उसमें रेजिस्टेंस जोड़ दें उस समय हमको देखने को मिलेगी। और इसमें ऑप्शन में हमारा कौन सा दिया गया, तो सी आर ओ प्रोब में और यहाँ पर प्रतिरोध जोड़कर, जो कि नोब भी बोला जाता है प्रोब भी बोला जाता है, तो नोब भी, भी आप कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जब आप प्रैक्टिकली पढ़ेंगे तो जो आपको टीचर पढ़ाएंगे वो यहाँ पर प्रोब न कहकर नोब बोलेंगे। ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रोब भी बोला जाता है, नोब भी बोला जाता है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए चौंसठ, जिसमें साथियों क्वेश्चन नंबर चौंसठ में पूछा जा रहा है कि जीरो दशमलव दो माइक्रो सेकेंड के टाइम बेस सेटिंग के साथ पांच डिवीजन द्वारा कवर किए गए सी आर ओ स्क्रीन पर प्रदर्शित सिग्नल की आवृत्ति क्या है। ये थोड़ा सा सवाल है और थोड़ा सा टफ भी है, लेकिन उतना भी टफ नहीं है जितना आप समझते हैं। सबसे पहले आप देखिए इसमें दिया किया गया है, तो इसमें जीरो दशमलव दो माइक्रो सेकेंड दे दिया गया है। तो यहाँ पर आप क्या कीजिए साथियों, इसको आप चेंज कर सकते हैं माइक्रो सेकेंड, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा, या आप पहले सूत्र के अनुसार भी आप लिख सकते हैं। तो इसमें आपसे क्या पूछा जा रहा है, आवृत्ति पूछा जा रहा है, मतलब फ्रीक्वेंसी पूछा जा रहा है। तो इसका सूत्र होता है एफ बराबर वन अपान टी। क्या होता है, वन अपान टी होता है। अब ध्यान रखिएगा साथियों, यहाँ पर हमने टी क्यों लिखा, तो इसमें जो आपका टी होता है यह हमेशा क्या होता है, आवृत्ति जो होता है इसका हमेशा आवर्तकाल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, इसलिए यहाँ पर हमने एफ लिखा है। और फ्रीक्वेंसी हमसे पूछा भी जा रहा है तो ये टी के क्या होता है, यहाँ पर व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब साथियों ध्यान रखिएगा, सूत्र के अनुसार यहाँ पर हम लिखेंगे एफ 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 का मान हमें निकालना है, तो एफ बराबर आपका हो जाएगा वन अपान और टी, और टी में आपका समय कितना दिया गया है तो जीरो दशमलव दो माइक्रो सेकेंड दिया गया है। तो आप यहाँ पर जीरो दशमलव दो <clears throat> जीरो दशमलव दो माइक्रो सेकेंड को आप क्या लिख सकते हैं, तो जीरो दशमलव दो माइक्रो सेकेंड मतलब कि ten to power minus six आप लिख सकते हैं। तो ten to power minus six लिखिए, तो एफ बराबर आपका क्या हो जाएगा साथियों, एक बटे और जीरो दशमलव दो गुणे ten to power minus six, इतना आपका हो गया, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर साथियों, अब यहाँ पर आप जीरो को हटाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, जब आप यहाँ पर जीरो को हटाएंगे साथियों तो ऊपर आप दस करेंगे, तो आप ऊपर जब दस करेंगे तो दस बटे आपका दो हो जाएगा और ये आपका दस के घाते जो यहाँ पर माइनस सिक्स है ये ऊपर जाएगा तो ये आपका प्लस हो जाएगा। तो दस के गुणे आपका यहाँ पर टेन टू पावर यहाँ पर सिक्स हो जाएगा, माइनस हट जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा दस बटे दो आपका हो जाएगा और गुणे आपका टेन टू पावर सिक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आप कटा दीजिए तो ये आपका दो पच्चीस दस कट गया, तो ये आपका हो जाएगा पाँच गुणे टेन टू पावर सिक्स, ये आपका हो गया। अब साथियों ध्यान रखिएगा, अब यहाँ पर इतना आपका दे दिया गया है और यहाँ पर हमारा क्वेश्चन में पाँच डिवीजन कहा जा रहा है, तो पाँच डिवीजन मतलब कि पाँच से भाग। अब देखिए पाँच गुणे दस के घाते सिक्स है, इसको मैं यहाँ पर पूरा काट के लिख देता हूँ। तो पाँच गुणे दस की घाते सिक्स है, कितना है साथियों, पाँच गुणे दस की घाते सिक्स है और इसमें पाँच डिवीजन क्वेश्चन में पूछा भी जा रहा है, तो पाँच बटे आपका पाँच हो जाएगा। अब ये पाँच से पाँच आपका कट जाएगा, बचा क्या आपका दस की घाते सिक्स बचा, तो आप यहाँ पर बराबर लिखेंगे दस के घाते सिक्स। अब देखिए दस को आप क्या लिख सकते हैं, दस के घाते सिक्स है तो यहाँ पर हम दस को हम यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं कि दस के घाते तीन गुणे दस की घाते तीन हम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए दस के घाते तीन का मतलब क्या होता है साथियों, एक हज़ार, क्या होगा, एक हज़ार होगा। और यदि दस के गुणे तीन और दस के गुणे तीन है तो इसको हम केवल लिख सकते हैं दस के घाते तीन, कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, सूत्र के अनुसार आप इसको लिख सकते हैं। अब देखिए यदि दस के घाते तीन है तो इसको हम एक हज़ार लिख सकते हैं, तो एक हज़ार हमारा हो गया साथियों। और ये जो आपका एक हज़ार हो गया ये आपका किलो हर्ट्ज में आएगा। आप यहाँ पर एक हज़ार भी लिख सकते हैं या दस के घाते आप तीन भी लिख सकते हैं, आंसर आपका एक ही आएगा। चाहे दस के घाते तीन लिखिए या आप एक हज़ार लिखिए, एक ही मतलब होगा। और इसमें जो आपका सही ऑप्शन दिया गया है वो ऑप्शन में आपको देखने को मिला है ऑप्शन नंबर डी एक हज़ार। आप यहाँ पर ध्यान से देखिए एक हज़ार किलो हर्ट्ज दिया गया है, तो डी ऑप्शन साथियों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यदि जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा ये मोबाइल पे पढ़ाने पे दिक्कत होती है, इसलिए जो है यहाँ पर दिक्कत हो जाती है, और जब यहाँ पर व्यवस्था होगी बड़े स्क्रीन की उस समय यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी तो लिया जाएगा।
चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पैंसठ को देखिए, जिसमें पूछा जा रहा है कि रेडियो में क्या खराबी आएगी अगर पल्सेस को रेक्टिफायर के इनपुट से नहीं हटाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पर जो आपका ऑप्शन दिया गया जैसे कि अनुचित ट्यूनिंग और यहाँ पर कोई प्रतिक्रिया नहीं और यहाँ पर गुनगुनाती आवाज़, तो यहाँ पर जो आपका सही होगा साथियों ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि यदि रिपल फ्रीक्वेंसी को नहीं हटाएंगे तो उसमें जो आवाज़ है वो आपको देखने को मिलेगी, मतलब कि आवाज़ आएगी जिसे हमिंग भी बोला जाता है। और ऐसी हमिंग जो साउंड है आपको जब ट्रांसफार्मर चैप्टर मैंने पढ़ाया था फर्स्ट ईयर में तो उसमें भी आपको बताया था हमिंग की आवाज़ जो आती है वो ट्रांसफार्मर के आती है, जो कि कोर में जो मैग्नेटाइजिंग हो करंट होती है बहती है उसके कारण आपकी आती है साउंड हमिंग की। और इसमें भी आपको हमिंग की आवाज़ देखने को मिलेगी या आप इसको गुनगुनाती आवाज़ भी कह सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर छाछठ को देखिए साथियों। क्वेश्चन नंबर छाछठ में पूछा जा रहा है कि रिक्तीकरण क्षेत्र कैसे व्यवहार करता है। तो ये काफ़ी इजी सवाल है। ये जो व्यवहार करता है साथियों कुचालक के रूप में व्यवहार करता है और ऑप्शन में आपको बी ऑप्शन देखने को मिल जाता है कुचालक के रूप में। बी ऑप्शन साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर सड़सठ। क्वेश्चन नंबर सड़सठ में पूछा जा रहा है कि छाछठ के वोल्टेज लाभ और ट्रांजिस्टर के सौ बीटा के साथ सी ई एम्पलीफायर की शक्ति लाभ क्या है। देखिए क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है शक्ति लाभ क्या है, लेकिन शक्ति निकालने के लिए रेजिस्टेंस और करंट का जिक्र नहीं किया गया है, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सवाल भी गलत है, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पर एक तरह से और यहाँ पर लगाएंगे तो इसका सही आंसर भी आ जाएगा और निमी में जो सही आंसर दिया गया इसी के अनुसार भी दिया गया है। जैसे कि आप P बराबर वी आई से निकालें तो P बराबर वी आई पे आप निकालेंगे तो V का मान यहाँ पर कितना दिया गया, छाछठ दिया गया और I का मान कितना दिया गया साथियों, तो सौ दिया गया। तो आप यहाँ पर छाछठ गुणे आप जब सौ करेंगे तो ये आपका जो मान निकल के आएगा छाछठ सौ आ जाएगा। लेकिन आप इस सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे तो सवाल जो है आपको गलत देखने को मिलेगा। वैसे यहाँ पर जो पूछा गया है शक्ति लाभ पूछा गया है और शक्ति लाभ निकालने के लिए आपको रेजिस्टेंस करंट का जरूरत पड़ता है, जो कि इस प्रश्न में कोई भी जिक्र नहीं किया गया है। तो आप इसको यहाँ पर क्वेश्चन को आप भूल जाइए। यहाँ पर जो शक्ति लाभ पूछा गया, बस आप ये देखिए कि यहाँ पर छाछठ के वोल्टेज लाभ और ट्रांजिस्टर बीटा के जो यहाँ पर पूछा गया उसमें यहाँ पर पावर की बात की गई है। तो यहाँ पर यहाँ पर P के अनुसार आप निकालेंगे और नेमी के अनुसार आपका जो सही आंसर दिया गया वो छाछठ दिया गया, तो ये आपका P बराबर भी आप वी आई की सूत्र के अनुसार ये दिया गया है। तो इसी पर आप सॉल्व कर दीजिए इसको, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है साथियों क्वेश्चन नंबर अड़सठ, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि क्या प्रभाव है अगर एस सी आर को चालन में लैच किया जाता है और डी सी में गेट करंट हटा दिया जाता है? ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें जो आपको देखने को मिलेगा जो गेट होगा वो चालन पर नियंत्रण खो देगा, मतलब कि ये जो होगा साथियों ओवर कंडक्शन, मतलब कि लॉसेस इसमें देखने को मिलेगी, गेट चालन पर नियंत्रण खो देगा। ऑप्शन नंबर आपको डी यहाँ पर करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि जे एफ ई टी में पिच ऑफ वोल्टेज का क्या प्रभाव है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए साथियों, पिच प्रभाव में करंट शून्य हो जाता है, सबको मालूम होना चाहिए, मतलब कि आई का जो मान हो जाता है वो कितना हो जाता है, शून्य हो जाता है। और जिस जंक्शन पर वोल्टेज लगाते हैं तो वो आपका जो वीजी होता है, जो वीजी होता है साथियों, उसका मान भी शून्य हो जाता है, जिसे पिच प्रभाव के नाम से जानते हैं। और ये क्वेश्चन में यही पूछा जा रहा है कि जे एफ ई टी में पिच ऑफ वोल्टेज का क्या प्रभाव है। तो साथियों इसमें जो आपका होगा ड्रेन करंट शून्य हो जाता है। ऑप्शन नंबर जो आपका दिया गया है बी ऑप्शन, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिसमें साथियों क्वेश्चन नंबर सत्तर में पूछा जा रहा है कि लाल, नीला, काला अंकित किए गए कंडक्टर के रंग से कौन सी आपूर्ति इंगित करती है। जैसे कि यहाँ पर थ्री तार डी सी आपूर्ति प्रणाली और यहाँ पर एकल फेज ए सी प्रणाली और यहाँ पर दिया गया थ्री फेज ए सी प्रणाली और यहाँ पर डी ऑप्शन देखिए थ्री फेज ए सी सिस्टम। तो इसमें आपका सही होगा ऑप्शन नंबर ए, लेकिन इसमें तीन तार दिया गया है। तो इसमें जो आपको तार देखने को मिलेगा साथियों, एक आपका लाल रहेगा, ठीक है, एक आपका लाल रहेगा और आपका ब्लैक रहेगा, काला रहेगा, और इसमें आपको यहाँ पर ब्लू भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो इसका नियम फॉलो करता है और इसका आप देखिएगा लाल, काला और नीला ही आपको देखने को मिलेगा। इसमें तीन तार होते हैं डी सी के, ये तीन तार आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए साथियों ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, जिसमें पूछा जा रहा है कि तारों को गुच्छा करने के लिए कौन से केबल बंधों का उपयोग किया जाता है। तो इसमें जो आपका होता है एक आपका अलग से आता है जिसको नायलॉन बोला जाता है, ये नायलॉन का होता है। और ये आपका जो देखने को मिलता है ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन में देखने को मिलता है। ये केवल जो होता है जो तारों के गुच्छा होते हैं उसी गुच्छे को बांधने के उपयोग में इसे लाया जाता है, इसको नायलॉन बंद बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए साथियों अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर बहत्तर को, जिसमें पूछा जा रहा है कि पैनल बोर्ड असेंबली में किस उपकरण से बचा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए बचने की बात किया जाए तो इसमें जो सेंसर होता है उससे बचा जाता है, बाकी संकेत दीपक का इसमें कोई से कोई भी यहाँ पर खतरा नहीं होता है, न इसमें विलगित स्विच से कोई खतरा होता है, न यहाँ पर पुश बटन स्विच से खतरा होता है। जो सेंसर होता है उसी से बचा जाता है। ए ऑप्शन साथियों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन साथियों आपके सामने, जिसमें पूछा जा रहा है कि एक्स द्वारा चिन्हित डिवाइस का नाम क्या है। यहाँ पर जो इंडिकेट किया जा रहा है इसको यहाँ पर लेकर पूछा जा रहा है कि इस भाग को क्या नाम दिया जाता है, मतलब कि इसको किस नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो यहाँ पर फिगर बनाया गया है ये इंडक्शन मोटर के कंट्रोल सर्किट का यहाँ पर बनाया गया है, जो कि कंट्रोल सर्किट है जो दो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है इसकी कंट्रोल सर्किट। और ये जो आपकी होती है पहली आपको होती है जिसको पावर सर्किट बोला जाता है और दूसरा जो होता है साथियों उसको कंट्रोल सर्किट बोला जाता है। तो यहाँ पर आपका जो यहाँ पर ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में कौन सा दिया गया, एक्सिलरी कंटेंट दिया गया, सहायक संपर्क के यहाँ पर जो ऑप्शन यहाँ पर दिए गए जो एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है इसको एक्सिलरी सहायक बोला जाता है। बाकी जो यहाँ पर सर्किट है, ये जो आपका सर्किट है इंडक्शन मोटर के कंट्रोल सर्किट है यहाँ पर दिया गया है। तो डी ऑप्शन साथियों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर को देखिए, जिसमें पूछा जा रहा है कि कंट्रोल पैनल वायरिंग में वायरिंग एसेसरीज का क्या नाम है। अब यहाँ पर फिगर को ध्यान से देखिए, ये क्वेश्चन पिछले साल कई बार रिपीट हुआ है, शायद इस बार भी रिपीट हो तो इसको आप देख लीजिएगा। यहाँ पर जो इसका यहाँ पर फिगर बनाया गया है ये डिन रेल का बनाया गया है और डिन रेल आपका यहाँ पर ए ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये जो होता है अलमारी के नुमा होता है और इसमें जो यहाँ पर कटा कटा हुआ भाग होता है इसको देखकर आप पहचान सकते हैं। और इसका आपको मैं बता देता हूँ मेन चीज़, जो डिन रेल यहाँ पर दिखाया गया है इसमें कोई भी स्क्रू का प्रयोग नहीं किया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। ऐसे आप इसको पकड़ सकते हैं। और इसमें आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए साथियों अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, जिसमें पूछा जा रहा है कि परिपथ में एक्स इंगित डिवाइस का नाम क्या है। जो यहाँ पर एक्स के रूप में इंडिकेट किया जा रहा है इससे पूछा जा रहा है कि इसका नाम क्या है। देखिए ये जो होता है साथियों इसको बोला जाता है, जो कि ऑप्शन में यहाँ पर डी दिया गया ओवरलोड रिलेटिव, और ये जो होता है हमेशा लाइन के श्रेणी क्रम में लगता है, जो कि यहाँ पर श्रेणी क्रम में लगाया भी गया है, आप ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जल्दी इसका अगला पार्ट भी आपको मिलेगा। जैसे ही वीडियो मैं बना लेता हूँ वैसे अपलोड कर दूंगा यूट्यूब पे।